Hello friends, welcome to Astro Classes Silvassa. मित्रों, बालाजी वेद वास्तु एवं ज्योतिष विद्यालय सिलवासा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज हम बिना कोई इधर उधर की बातें किए डायरेक्ट आपको लेके चलते हैं आज के प्रकरण की ओर। ठीक है, तो आज का हमारा प्रकरण है आप लोगों के लिए, अगर आपकी मेष लग्न की कुंडली हो तो आप माणिक्य धारण कर सकते हैं अथवा नहीं कर सकते, और अगर कर सकते हैं तो किस स्थिति में, किस घर में सूर्य बैठा हो तो कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा वेबसाइट है, ये है हमारा यूट्यूब का चैनल। तो प्लीज़ आप यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोज को देखें, वॉच करें, लाइक करें, शेयर करें प्लीज़, क्योंकि आप लोगों के वजह से हम हैं और हमें हमारे से आप लोगों को ज्ञान मिलने वाला है। और मैं डेली इस तरह के बहुत ही गूढ़ ज्ञान का और टिप्स एंड ट्रिक्स ज्योतिष का मैं आप लोगों को देता हूं। तो आप लोग अगर हमारे वीडियोज को देखते रहेंगे तो निश्चित रूप से आप बहुत जल्द बहुत बड़े ज्योतिषी बन सकते हैं और बहुत लोग बने हैं, है ना। तो आप लोग हमारे वीडियो को देखें, लाइक करें एंड शेयर करें प्लीज़। एंड हमारे ब्लॉग पे जाकर के आप साइन अप करें। एकदम लास्ट में यहाँ पे आपको साइन अप का बटन मिल जाएगा, हमारे साथ जुड़ें, है ना, फॉलो अनफॉलो का। तो आप लोग प्लीज़ हमारे साथ जुड़ें और हमें हमारा हौसला बढ़ाएं। तो चलिए आज के हम अपने प्रकरण की ओर बढ़ते हैं। आज का हमारा प्रकरण है कि अगर आपकी कुंडली में मेष लग्न की अगर आपकी कुंडली है तो उसमें सूर्य अगर कहाँ बैठा हो तो आप माणिक्य धारण कर सकते हैं और कहाँ बैठा हो तो नहीं कर सकते। उससे आपको फायदा या नुकसान क्या होगा ये भी हम आपको विधि पूर्वक विस्तृत रूप से बताएंगे। पहली बात मैं आप लोगों को बतला दूं कि स्टोन जब भी आप धारण करें बहुत सोच समझ के धारण करें। मित्रों देखो, ये चीज जो है ना कोई मजाक का विषय नहीं है। ज्योतिष आपके जिंदगी से रिलेटेड ऐसे सब ऐसी बातों को बतलाता है जिससे आपका जीवन बन भी सकता है, आपका जीवन बिगड़ भी सकता है। बहुत लोग मेरे पास आते हैं, मैंने उनको देखा है कि बहुत सारे स्टोन्स धारण करके रखे हैं, उनको ये नहीं पता कि कौन से स्टोन के साथ में कौन सा स्टोन धारण नहीं करना चाहिए।
सारे के सारे स्टोन्स जो मिला, जैसे मिला, जिसने बोल दिया, सब के सब धारण कर लिए। शनि का भी स्टोन धारण कर रखा है, सूर्य का भी स्टोन धारण कर रखा है, गुरु का भी धारण कर रखा है, राहु का भी धारण कर रखा है। अब बताओ, इसका रिजल्ट निगेटिव तो निकलना ही है ना। तो प्लीज आप लोग इस बात पे ध्यान दें और उसके बाद ही आपकी कुंडली में मैं ये जरूर बतलाऊंगा कि सूर्य आपका कहाँ हो तो आप सूर्य का स्टोन धारण कर सकते हैं। लेकिन उसके बाद भी मैं आप लोगों को ये जरूर बतलाना चाहूंगा कि सूर्य आपकी कुंडली में चाहे कितना भी अच्छा हो और कितना भी बेहतरीन फल देने वाला हो, फिर भी आप दशा, अंतर्दशा और अन्य ग्रहों की स्थिति को देख करके ही ग्रहों का रत्न आप धारण करें। जैसे राहु की दशा चल रही हो तो आपको सूर्य का स्टोन धारण नहीं करना चाहिए, गुरु का स्टोन धारण नहीं करना चाहिए। अगर आप धारण करते हैं तो निगेटिव फल आपको मिलना ही है, उसमें नो डाउट। तो चलिए, आपको इन सब बातों का आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। अब हम आप अपने प्रकरण की ओर आते हैं कि अगर आपकी मेष लग्न की कुंडली है तो आप सूर्य का स्टोन धारण कर सकते हैं अथवा नहीं। तो अगर लग्न में आपका सूर्य बैठा हो मेष राशि पर, तो ये घर जो है मंगल का होता है, मंगल इस कुंडली का लग्नेश ग्रह होता है और मंगल सूर्य का मित्र ग्रह है। तो आप यहां पर बैठे हुए सूर्य का रत्न माणिक्य अथवा रूबी आप धारण कर सकते हैं। अगर आप रूबी धारण करेंगे तो आपका प्रभाव, आपकी पर्सनालिटी, आपका दबदबा, आपके अंदर ओज तेज, आपकी वाणी में, आपके रूप में, आपके शरीर में, आपके हर चीज में आकर्षण पैदा करेगा। और इसके फलस्वरूप अथवा सेवेंथ होम पे सेवन दृष्टि अगर डालता है सूर्य, यहाँ पे बैठा हुआ सूर्य यहाँ पे देखता है इस घर को, तो आपके पार्टनरशिप को और आपके लाइफ पार्टनर यानी आपकी पत्नी के साथ आपका व्यवहार अति ही सुंदर हो जाएगा, मधुर हो जाएगा, गृहस्थ जीवन बेहतरीन हो जाएगा। आपके जो पार्टनर्स रहेंगे उनसे भी आपको फायदा होगा। ठीक है, तो यहां पर बैठे हुए सूर्य का रत्न आप धारण कर सकते हैं। बात करते हैं अब हम दूसरे घर की। तो दूसरे घर धन और कुटुंब वाणी आदि का घर बताया गया है, आंख का घर बताया गया है। यहां पर बैठे हुए सूर्य का रत्न आप धारण कर सकते हैं। अगर आप यहां पर बैठे हुए मेष लग्न की कुंडली हो और दूसरे घर में बैठे हुए सूर्य हो और उनके रत्न आप अगर रूबी या माणिक्य धारण करते हैं तो आपके जिंदगी में धन में धन की वृद्धि होगी, कुटुंब में प्रेम बढ़ेगा, सब लोग सहयोग करेंगे, आपको आपके आंखों की रोशनी बनी रहेगी, और यहां से बैठा हुआ सूर्य यहां अष्टम भाव को देख रहा होता है। अष्टम भाव यानी मुसीबतों का घर, मुसीबतों को कंट्रोल कर लेता है ऐसा सूर्य यदि इसका आप माणिक्य रत्न धारण करते हैं तो। बात अगर तीसरे घर की करें तो तीसरे घर में बैठे हुए सूर्य की मेष लग्न की कुंडली में आप कदापि रत्न धारण न करें, क्योंकि ये आपके निगेटिव पॉइंट को बढ़ाता है, आपके पराक्रम को बढ़ाता है, लेकिन आपके निगेटिव पॉइंट को बढ़ाता है। आप, आप आपके अपने परिवार में, अपने भाइयों में श्रेष्ठ दिखाने की होड़ में शामिल कर देता है, जिसके परिणाम स्वरूप आपका घर बिखरने लगता है। और यहां दृष्टि जो डालता है नवम घर पे, तो यहां पिता से और संतान से भी ये विरोध करवा देता है। ईश्वर में आस्था रखने न रखने के लिए आपको बाध्य कर देता है, यानी कि आप आपको नास्तिक बना देता है। इसलिए आप तीसरे घर में बैठे हुए सूर्य का रूबी धारण ना करें। पंचम भाव के मालिक डिपार्टमेंट इस इस कुंडली में, मेष लग्न की कुंडली में सूर्य को आपकी कुंडली में डिपार्टमेंट मिलता है पंचम भाव का, यानी कि आपके लव रोमांस से लेकर के आपके विद्या, एजुकेशन, वाणी, व्यवहार, व्यापार, हर तरह स्टमक वगैरह से लेकर के हर तरह का ये डिपार्टमेंट जो है सूर्य के पास रहता है। ऐसा सूर्य अगर चतुर्थ भाव में केंद्र में चंद्रमा के घर में बैठा हुआ हो तो अत्यंत शुभ फल देता है। आपको सुंदर भवन, वाहन, जायदाद, प्रॉपर्टी आदि दिलाने में सक्षम होता है। टेंथ होम यद्यपि उसके शत्रु का घर होता है, शनि का घर होता है, लेकिन यहां बैठा हुआ चतुर्थ भाव में बैठा हुआ सूर्य टेंथ होम पर जब दृष्टि डालता है तो एक उसका प्लस पॉइंट ये होता है कि ये दिग्बल यहां उसको प्राप्त होता है, दिशा बल प्राप्त होता है, क्योंकि ये दक्षिण दिशा है और यहां पर सूर्य को कारक माना जाता है, टेंथ होम का कारक ग्रह सूर्य को माना जाता है, इसलिए दो उसका पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है। इसलिए सूर्य यहां पे आपको शुभ फल देता है अगर उसका माणिक्य रत्न धारण करते हैं तो। और टेंथ होम से रिलेटेड यानी आपके कार्य क्षेत्र को चार गुना बढ़ा देता है। ठीक है, तो आप चौथे भाव में बैठे हुए सूर्य का रत्न माणिक्य धारण कर सकते हैं मेष लग्न की कुंडली यदि आपकी है तो। ठीक है, पंचम भाव की बात करें तो उसका तो घर ही है, तो आपका आप अगर चाहें तो प्रेम विवाह भी, लव मैरिज भी आपका सक्सेसफुल हो सकता है माणिक्य धारण करने से। यहाँ पे आपके संतान की वृद्धि होगी, संतान का सुंदर योग बनेगा, आपका विद्वता, आपकी वाणी निखरेगी, आपका हायर एजुकेशन के योग बनेंगे और इनकम आपका सतत बना रहेगा, क्योंकि इनकम भाव पर शत्रु दृष्टि होने के बाद भी दृष्टि डालता हुआ सूर्य आधे घर का मालिक हो जाता है। ऐसे में सूर्य आपके इनकम भाव को इनकम को बढ़ा देता है। ठीक है, तो पंचम भाव में बैठे हुए सूर्य का रत्न भी आप धारण कर सकते हैं। अगर बात करें छठे भाव की, तो यहां पे बढ़ते हुए सूर्य का पराक्रम आपके शत्रुओं के पराक्रम को बढ़ाएगा और आपके ऊपर कर्जा, रोग, ऋण आदि और लोगों को आपके ऊपर हावी होने में थोड़ा भी समय नहीं लगेगा अगर आप माणिक्य धारण करते हैं तो। इसलिए छठे भाव में बैठे हुए सूर्य का यदि मेष लग्न की आपकी कुंडली हो तो आप कदापि उसका रत्न धारण ना करें, क्योंकि यहां बैठा हुआ सूर्य द्वादश भाव पर दृष्टि डालता है और व्यय भाव को ये आपके प्लस जो उसमें शुभ फल मिलने वाले होते हैं उसको नष्ट कर देता है और शुभता को बढ़ावा देता है, यानी कि आपके प्रतिष्ठा का व्यय करवाएगा यहां दृष्टि डालता हुआ सूर्य। यहां छठे घर में बैठे हुए सूर्य की संपूर्ण दृष्टि सप्तम द्वादश भाव पे होगी तो आपके प्रतिष्ठा का व्यय करवाएगा और आपके विदेश यात्रा को रोक देगा। और इसलिए आप छठे भाव में बैठे हुए सूर्य का रत्न स्टोन धारण ना करें। ठीक है, सप्तम भाव में यदि सूर्य बैठता है तो बड़ा ही शुभ होता है, लेकिन यहां मेष लग्न की कुंडली होने के वजह से तुला राशि बैठती है और तुला राशि का सूर्य नीच का हो जाता है, इसलिए नीच का सूर्य आपको कभी शुभ फल नहीं देगा। नीच के ग्रह का स्टोन अगर आप धारण करेंगे, सेवेंथ होम में बैठे हुए सूर्य का रत्न अगर आप धारण करेंगे तो आपके पर्सनालिटी को ये दबा देगा और आपकी वाणी को अबडबा सा बना देगा, यानी कब कहां क्या बोलना चाहिए ये न समझ करके बोलते हुए आप हर जगह लज्जित महसूस करेंगे अपने आप को। इसलिए सेवेंथ होम में बैठे हुए सूर्य जो कि आपके जीवन में नीच का सूर्य आपके मतलब गृहस्थ जीवन में ये दरार लाएगा, यहां तक कि तलाक की नौबत भी बना सकता है, डिवोर्स करवा सकता है आपका। इसलिए सेवेंथ होम में बैठे हुए सूर्य का रत्न आप कदापि धारण न करें। ये संतान के लिए भी छठे और सातवें घर का सूर्य शुभ नहीं होता, संतान से दूरी बनवा देता है और उससे आपका संतान आपसे पूरे मुंह खोल करके बात नहीं करता है। अष्टम भाव के सूर्य की अगर बात करें कि अगर मेष लग्न की कुंडली में अष्टम भाव जो है वो मंगल का घर होता है, मित्र का घर होता है सूर्य का, फिर भी ये मारक भाव है, तो यहाँ पे बैठे हुए सूर्य का रत्न अगर आप धारण करते हैं तो क्योंकि त्रिकोण भाव का मालिक है सूर्य, ऐसी स्थिति में सूर्य का बल और बढ़ेगा और ये अष्टम भाव से संबंधित दुष्फल को आपको देगा।
आप तरह तरह के रोग, परेशानी और बीमारी, एक्सीडेंट वगैरह से घिर जाएंगे। आप पैसा खर्च करते हुए भी कोई सक्सेस आपको नहीं मिलेगा। यहां बैठा हुआ सूर्य दूसरे घर को देखेगा और दूसरे घर को देखते हुए सूर्य जो है वो आपके धन, कुटुंब और वाणी और नेत्र पर दुष्प्रभाव डालेगा, उसका सुफल आपको नहीं प्राप्त होगा। इसलिए अष्टम भाव में मेष लग्न की कुंडली में अष्टम भाव में बैठा हुआ सूर्य अगर हो तो उसका रत्न माणिक्य या रूबी आप धारण ना करें। नवम भाव में बैठे हुए मित्र के घर में बैठे हुए सूर्य, है ना, इसका रत्न आप धारण कर सकते हैं। ये आपके एक त्रिकोण भाव का मालिक होता है और दूसरे त्रिकोण में बैठा होता है, ऊपर से दूसरे त्रिकोण का घर उसके मित्र का घर होता है। इसलिए ये सूर्य आपके भाग्य को बढ़ाएगा, आपकी किस्मत को जगाएगा। और यहाँ पे डालता हुआ दृष्टि तीसरे घर पे दृष्टि, यहां से बैठे हुए सूर्य की संपूर्ण दृष्टि तीसरे घर पे पड़ती है, तो तीसरे घर में आपके तीसरे घर से संबंधित छोटे भाई बहनों का फुल सपोर्ट आपको प्राप्त होगा। पंचम भाव में बैठे हुए सूर्य का की दृष्टि ग्यारहवें भाव पे होती है तो बड़े भाई बहनों का संपूर्ण सहयोग आपको मिलता है। ठीक उसी तरह नवम भाव में बैठे हुए सूर्य का पूर्ण दृष्टि जो है वो तृतीय भाव में होने की वजह से छोटे भाई बहनों का, पड़ोसियों का भी सुंदर सहयोग आपको प्राप्त होता है। आप लक्की होते हैं, पिता का साथ मिलता है, पुत्र का साथ मिलता है। इसलिए आप नवम भाव में बैठे हुए सूर्य का रत्न माणिक्य धारण कर सकते हैं। टेंथ होम यद्यपि उसके शत्रु का घर होता है सूर्य का मेष राशि में, मेष लग्न की कुंडली में, इसलिए टेंथ होम में बैठा हुआ सूर्य यहां पे क्योंकि उसका ये घर कारक घर है, सूर्य का दसम भाव का कारक घर, दसम भाव का कारक सूर्य को माना जाता है। सूर्य जो है वो टेंथ होम का कारक ग्रह है और दिग्बल भी यहाँ पे सूर्य को प्राप्त होता है और इसकी सेवन दृष्टि मित्र दृष्टि होती है चंद्रमा की, इसलिए भूमि, भवन, जायदाद, वाहन और कार्य क्षेत्र में प्रोग्रेस करवाता है ये सूर्य आपका। इसलिए आप यहाँ पे बैठे हुए सूर्य का रत्न धारण कर सकते हैं। ठीक है, इलेवेंथ होम की बात करें तो सेम बात होती है। यहां तो बैठा हुआ सूर्य आपको कल्प वृक्ष के समान फल देता है, क्योंकि यहां बड़े भाई बहनों से फुल सपोर्ट आपको दिलाता है, इनकम की सतत आपका इनकम बनाए रखता है रेगुलर। और पंचम भाव पे उसकी दृष्टि आपके एजुकेशन को, आपके पुत्र के योग को बनाता है, आपको निसंतान नहीं रहने देता।
सुंदर पुत्र, गुणवान पुत्र देता है और विद्या देता है, बुद्धि देता है और सबसे बड़ी चीज प्रेजेंट ऑफ माइंड देता है आपको। तो सूर्य यहाँ अगर इलेवेंथ होम में बैठा हो आपकी कुंडली में तो आप इसका रत्न माणिक्य या रूबी आप धारण कर सकते हैं। लेकिन व्यय भाव यानी कि मेष लग्न की कुंडली में बारहवें घर में व्यय भाव में सूर्य बैठा हो तो इसका रत्न आपको धारण नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये अकारण खर्चा आपका बढ़ा देगा, रोग दुख दारिद्र्य लाएगा। और छठे भाव में बैठे हुए, छठे भाव पर अपनी पूर्ण दृष्टि डालता हुआ सूर्य व्यय भाव का सूर्य आपको कंगाल बना देता है, बहुत कर्जे में डाल देता है। इसलिए ऐसे सूर्य का रत्न आप कदापि धारण ना करें, ठीक है। सूर्य का रत्न जैसा कि आप देख रहे हैं ये माणिक्य है और इस माणिक्य को आप जब भी पहने, या तो आपके पास अगर सामर्थ्य है तो सोने में धारण करें। अगर आप सोने में नहीं पहन सकते, स्वर्ण में यदि आप नहीं पहन सकते तो आप इसको तांबे में अथवा पीतल में धारण करें, क्योंकि इसकी इसका जो है ना सूर्य बहुत गर्म ग्रह है, आग का गोला है। अगर आप गलती से चांदी में पहन लेते हैं सूर्य का रत्न तो चांदी यानी कि चंद्रमा, चंद्रमा एकदम ठंडा ग्रह है, शीतल ग्रहों की श्रेणी में आता है और चांदी पर उसका प्रभाव होता है। ऐसी स्थिति में सूर्य आपको, सूर्य का स्टोन आपको विपरीत फल देता है। इसलिए इस बात को बिल्कुल ध्यान में रखें, सूर्य का रत्न अथवा मंगल का रत्न कभी भी चांदी में धारण ना करें, ठीक है। तो इसलिए इस प्रकार से। और एक और बात, इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बतला दूं कि आप कभी भी कोई भी स्टोन, चाहे वो ग्रह कितना भी बढ़िया क्यों ना हो, जैसे मान लो सूर्य के साथ शनि बैठा हो, राहु बैठा हो, ग्रहण दोष हो, या फिर गुरु के साथ राहु का चांडाल दोष बन रहा हो, या फिर दशा अंतरदशा में कोई ऐसे एंटी ग्रह हो, तो उसके विपरीतार्थक विपरीत ग्रह का, शत्रु ग्रह का स्टोन आपको धारण नहीं करना चाहिए। इसलिए मैं आपको जाते जाते अंतिम में यही बात बतलाना चाहूंगा कि आप जब भी कोई भी स्टोन धारण करना चाहें तो उस स्टोन को धारण करने से पहले किसी भी गुणवान श्रेष्ठ विद्वान ज्योतिषी से, क्योंकि आपकी जिंदगी से बड़ा आपका पैसा नहीं है, अगर आप हमसे सलाह लेना चाहते हैं तो आप ग्यारह सौ रुपया हमारा फीस है, हमारे अकाउंट में डालकर फिर आप हमसे फ़ोन पर जितना चाहे मर्जी आराम से बात करके पूरी तरह सलाह ले सकते हैं। अगर आप फ्री में चाहें तो हमारे जो ये यूट्यूब का आप चैनल देख रहे हैं एस्ट्रो क्लासेस सिलवासा, आप यूट्यूब में जाएंगे, यहाँ पे सर्च बॉक्स आप देख रहे हैं, यदि आप सर्च बॉक्स में लिखेंगे एस्ट्रो क्लासेस सिलवासा और सर्च करेंगे तो हमारा चैनल आपके सामने आ जाएगा। देखिए अभी हमने सर्च बॉक्स में एस्ट्रो क्लासेस डाला, ठीक है, ये देखिए हमारा चैनल आ गया ऊपर, सबसे ऊपर। उसके बाद सारे वीडियोज आ गए, ठीक है। तो आप इस चैनल पर जा करके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। और इसमें जितने वीडियोज हैं किसी भी, और एक बात और, अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखते हैं तो अपना डिटेल है ना, date of birth, time of birth, place of birth. देखिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कुछ लोग गलतियां क्या करते हैं। ये हमारा जो है वीडियो चालू हो गया, ठीक है, ये हमारा वीडियो है, मैं इसको बंद कर देता हूं। अब देखिए नीचे आपको दिखाता हूं लोगों ने कितने कमेंट्स लिख रखे हैं, सोलह कमेंट्स लिख रखे हैं। लेकिन इसमें ये देखिए इन्होंने ए एम पी एम नहीं लिखा है। अब कैसे पता चलेगा? तो इसलिए आप कभी भी अगर डालते हैं तो ए एम और पी एम भी डालें और अपना प्लेस ऑफ बर्थ जरूर डालें कि आपका जन्म कहाँ हुआ है, किस स्टेट में हुआ। अगर गांव में हुआ है तो अपना कोई नजदीकी बड़े शहर का नाम डालें, ठीक है। तो यहां पे आपको सिर्फ एक प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा और विधिवत मिल जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे कमेंट्स कर सकते हैं। इसके पहले वाले जितने वीडियोज हैं सबके हमने उत्तर दे दिए हैं। और इसमें भी एक दिन देखने बैठा तो बहुत सारे लोगों का कुछ न कुछ प्रॉब्लम था। अब इन्होंने कहा कि आप यहाँ नहीं हमें मेल कीजिए, तो मेल वाली सुविधा तो यहाँ है नहीं, क्योंकि मेल और फ़ोन से अगर आपको बात करना है तो वो भाई चार्जेबल है, ठीक है। अगर यहाँ पे आपका पब्लिश करवाना चाहते हैं तो आप ज़रूर अपना कमेंट करें, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आप इस तरह से मुझसे फ्री में सलाह ले सकते हैं। और अगर आप बात करना चाहें अच्छी तरीके से फ़ोन पे, तो आप निश्चित रूप से आ, अपना अकाउंट में हमारे फीस का जो पैसा है चार्ज वो डाल करके फिर आप फ़ोन करके हमारे साथ बात कर सकते हैं, आपकी कुंडली पर डिस्कस कर सकते हैं। तो thanks for watching, bye and take care, thanks.